तो एक और कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ गई है, जिसका नाम है सहज फैशन लिमिटेड। इस कंपनी की शुरुआत हुई थी 2011 में, यानी कि लगभग 12 साल पुरानी ये कंपनी है। तो आइए जानते हैं आखिर कंपनी काम क्या करती है। तो ये कंपनी गारमेंट मेकिंग के लिए, होम फर्निशिंग के लिए एंड इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस के लिए फैब्रिक तैयार करने का काम करती है। इस कंपनी के पास suiting fabric, shirting fabric, cotton yarn dyed, cotton yarn dyed chamber, cotton spandex fabric, cotton dobby design और cotton power lycra fabric, fancy fabric जिसमें आते हैं स्क्रब यार्न फैब्रिक और लिनन फैब्रिक। इस तरह के और भी अलग अलग प्रकार के ये फैब्रिक तैयार करने का काम करती है। अगर सिंपल भाषा में समझे तो ये कंपनी कपड़ा बनाने का काम करती है, जिसका उपयोग होम फर्निशिंग में, इंडस्ट्रियल एरिया में, गारमेंट मेकिंग में, जैसे शर्ट, पैंट, इस तरह की चीज़ों में इन कपड़ों का उपयोग होता है। अब इस कंपनी के फाइनेंशियल्स देखते हैं तो मार्च 2020 में कंपनी की टोटल एसेट थी छः हज़ार चार सौ छिहत्तर लाख रुपए, जो कि इस साल फरवरी 2023 में बढ़कर हो गई है सात हज़ार एक सौ उन्नासी लाख रुपए की। यानी एसेट में कुछ ज़्यादा ग्रोथ नहीं दिख रही है। रेवेन्यू की बात करें तो मार्च 2020 में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू था 9,933 लाख रुपए का, जो कि इस साल हो गया है 9,101 लाख रुपए का। और इसकी पिछले दो क्वार्टर की बात करें तो मार्च 2021 में इसका टोटल रेवेन्यू था सात हज़ार चार सौ पिचहत्तर लाख का और 2022 में था आठ हज़ार छः सौ अट्ठानवे लाख का, जो कि शायद कोविड की वजह से इस कंपनी के पास ऑर्डर की कमी हो गई होंगी, जिसकी वजह से इनके रेवेन्यू में गिरावट देखने को मिल रही है। वही अगर प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2020 में कंपनी का प्रॉफिट था 27 लाख रुपए का, जो कि इस साल बढ़कर हो गया है दो सौ अट्ठासी लाख का। यानी कि कंपनी ने प्रॉफिट के अंदर बढ़िया ग्रोथ दिखाई है। ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा का प्रॉफिट इस साल इस कंपनी ने बुक किया है और ये प्रॉफिट सिर्फ पिछले आठ महीने का है। अगर बोरिंग्स की बात करें, यानी कि कंपनी के ऊपर उधारी कितनी है, तो मार्च 2020 में कंपनी के ऊपर टोटल उधारी थी 1019 लाख की, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है 1519 लाख की। इससे पहले इस कंपनी के ऊपर 2021 में उधारी थी 1600 लाख की और 2022 में थी सत्रह सौ पंचानवे लाख की। यानी कि अगर पिछले दो साल की हिसाब से देखें तो इस कंपनी ने अपनी उधारी कम की है। अगर कंपनी की रिजर्व कैश की बात करें तो मार्च 2020 में कंपनी के पास टोटल रिजर्व कैश थी 620 लाख की, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है नौ सौ बयासी लाख की। अगर इस कंपनी का टोटल प्रॉफिट और रिजर्व कैश अगर मिला दे तब भी इस कंपनी के ऊपर उधारी थोड़ी ज़्यादा है। बाकी फाइनेंशियल्स के हिसाब से देखो तो फाइनेंशियल इस कंपनी के ठीक ठाक है। तो ये कंपनी आईपीओ से जुटाए हुए पैसे का करने क्या वाली है, तो कंपनी इसका इस्तेमाल वर्किंग कैपिटल के लिए करेगी, कुछ पैसा ये रीपेमेंट के लिए यूज़ करेगी और बाकी का पैसा जनरल कॉर्पोरेट्स के लिए यूज़ करेगी। साथ ही कंपनी इस पैसे से अपनी कुछ उधारी भी कम करने वाली है, जिसके बाद इस कंपनी की बैलेंस शीट और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। ये तो हो गई फाइनेंशियल्स। अब आईपीओ की डिटेल्स देख लेते हैं। तो आईपीओ की टोटल इशू साइज है तेरह करोड़ छियानवे लाख की, जिसमें से तेरह करोड़ तियालीस लाख का फ्रेश इशू है और तिरपन करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। आईपीओ की फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। आईपीओ एनएसई की एसएमई प्लेटफॉर्म पर लिस्ट होगा।
आईपीओ के एक लॉट में होंगे चार हज़ार शेयर्स, जिसके लिए आपको देने होंगे एक लाख बीस हज़ार रुपये। आईपीओ की ओपन डेट है पच्चीस अगस्त और क्लोज डेट है उनतीस अगस्त की। अलॉटमेंट डेट है एक सितंबर की और लिस्टिंग डेट है छः सितंबर की। और जिनको आईपीओ नहीं लगा उनको चार सितंबर तक अकाउंट में पैसे रिफंड मिल जाएंगे। अगर आपको आईपीओ लगा तो आप big share service private limited की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। रिटेल के लिए इस आईपीओ में 15 परसेंट का रिजर्वेशन रखा गया है। अब जानते हैं इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। अगर जीएमपी के हिसाब से देखें तो फिलहाल इस आईपीओ की जीएमपी चल रही है 16 परसेंट की, जो कि बहुत ही कम है। और वैसे भी ऐसे में आईपीओ में रिस्क ज़्यादा रहता है और ये कंपनी कुछ ऐसे यूनिक प्रोडक्ट भी नहीं तैयार करती, साथ ही कुछ मोनोपोली बिजनेस भी नहीं है इस कंपनी का। और जिस सेक्टर में ये कंपनी काम करती है उसमें कॉम्पिटिशन भी ज़्यादा है। और जिस तरह का ये कंपनी काम करती है कपड़ा बनाने का, छोटी मोटी कंपनियां भी बहुत सारी है, बड़ी कंपनियां भी बहुत सारी है इस इंडस्ट्री में, जिसकी वजह से इस कंपनी को आगे जाकर एक हैवी कंपटीशन फेस करना पड़ सकता है। लेकिन कंपनी ने इस साल प्रॉफिट भी बहुत अच्छा ग्रोथ किया है, दो सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का। फैब्रिक की डिमांड हमेशा बनी रहती है मार्केट में, लेकिन इस कंपनी का प्रोडक्ट कुछ यूनिक भी नहीं है और इसमें कंपटीशन भी ज़्यादा है। अगर जीएमपी के हिसाब से देखें तो जीएमपी भी बहुत कम है इस आईपीओ का, और ऐसे में आईपीओ में वैसे ही रिस्क ज़्यादा रहता है। तो फिलहाल इस आईपीओ को अवॉइड करना ही अच्छा है, लिस्टिंग गेन के हिसाब से भी, और लॉन्ग टर्म में भी कुछ ऐसा अच्छा करेगी ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, इससे भी बढ़िया बढ़िया कंपनी है मार्केट में, तो इसे अवॉइड करना ही ठीक रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में सिलेक्ट करके जरूर जाइए। Thank you.